Big boss 16 के आज के एपिसोड में Shalin द्वारा अर्चना को धक्का मारने पर हुए बवाल में MC Stan और साजिद खान का अर्चना के सपोर्ट में Shalin पर भड़कना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं Big Boss 16 का एपिसोड नंबर 10। तो हमेशा की तरह सभी घर वाले बिग बॉस एंथम गाकर दिन की शुरुआत करते हैं। इसके बाद अर्चना गौरी को खाना झूठा छोड़ने के लिए कहते हुए नजर आई कि वे खाना झूठा ना छोड़े। इस बात पर स्टैन ने गौरी का साथ दिया और उन्होंने कहा कि गौरी ने केवल दो चम्मच खाना छोड़ा है, वो भी इसलिए कि उसे वो तीखा लगा। इसके बाद सरिता मान्या को यह समझाती हुई दिखी कि भले ही हम सब अलग अलग फील्ड से हैं, लेकिन सभी ने वहां तक पहुंचने में बहुत मेहनत की है। इसके बाद अब्दू और साजिद की जोड़ी मस्ती मजाक करते हुए नजर आए। वहीं टीना Shalin को ये कहती हुई दिखी कि अब तो तुम सुम्बुल को लव you शव यू बोल ही दो। इस बात पर Shalin कहते हैं कि मैं कभी किसी को लव यू नहीं कहता, अगर कोई मुझे लव यू कहे तो मैं उसे लव you to ज़रूर बोल देता हूँ। वही गौतम अंकित अंकित को सौंदर्य के लिए ये कहते हुए दिखे कि मेरा जैसा लड़का इन्हें कॉम्प्लीमेंट दे रहा है, फिर भी इन्हें कद्र नहीं है। वही सौंदर्य के सो जाने पर अब्दू क्यूट अंदाज में कुकड़ू को बोलकर उन्हें उठाते हुए नजर आए। इसके बाद Shalin अर्चना को चिकन बनाने के लिए कहते नजर आए। फिर अर्चना ने कहा कि तुम्हारे हिस्से का चिकन ऑलरेडी खत्म हो चुका है, अब घर वालों के लिए है क्योंकि किसी ने भी चिकन अभी तक नहीं खाया। वहीं इस बात पर Shalin और अर्चना के बीच झगड़ा शुरू हो जाता है। वहीं स्टैन कहते हैं कि मैं मेरे घर में डेली चिकन खाता हूं, लेकिन यहाँ अभी तक मैंने चिकन नहीं खाया है। Shalin कितना चिकन चिकन करता रहता है। इसके बाद अर्चना ये कहते हुए नजर आई कि Shalin को लगता है ये किसी फाइव स्टार होटल में आया है, लेकिन ये बिग बॉस का घर है, यहाँ सभी को एडजस्ट करना पड़ेगा। इसके बाद अर्चना द्वारा गौतम, सृजिता और निमरत को Shalin का चमचा और कुत्ता कहे जाने पर सृजिता और निमरत अर्चना से लड़ते हुए दिखाई देते हैं। वहीं Shalin पिछले एपिसोड में सौंदर्या द्वारा किस करने को लेकर गौतम को चिढ़ाते हुए नजर आए। इसके बाद शेखर सुमन का big bulletin with Shekhar Suman segment शुरू हुआ, जहां शेखर ने प्रियंका को इनवाइट कर घर के मुद्दों पर चर्चा की, जहां मान्या वाले सीन पर स्टैंड लेने के चलते निमरत और प्रियंका में बहसबाजी देखने को मिली। इसके बाद प्रियंका के साथ अंकित को दूसरे गेस्ट के तौर पर बुलाकर उनकी शो में अपीयरेंस को लेकर चर्चा की। इसके बाद शेखर सुमन घर वालों से विदा लेकर चले गए। इसके बाद अर्चना और सौंदर्या के बीच झगड़ा देखने को मिला, जहां सौंदर्या द्वारा टोफू बनाने की डिमांड को अर्चना ने मुद्दा बनाया कि लंच बनाने के बाद कोई मुझे बोलेगा तो मैं कुछ नहीं बनाने वाली। इसके बाद Shalin ने सुम्बुल को पास बैठकर कहा कि तुम बच्चों की तरह क्यों कूदती रहती हो। इस बात पर सुम्बुल वहां से गुस्सा होकर चली जाती है और रोने लग जाती है। इसके बाद Shalin सुम्बुल के पास जाकर उसे समझाते हुए नजर आए। इसके बाद बिग बॉस ने घर के रूल्स फॉलो नहीं करने की वजह से निमरत को कैप्टनसी से बर्खास्त कर दिया और बजर बजने पर जिन दो सदस्यों द्वारा गार्डन एरिया में बॉन्ग सबसे पहले बजाया जाएगा, उनके बीच टास्क कंप्लीट करवाकर नया कैप्टन बनाने का ऐलान किया। चूँकि गौतम और शिव ने जाकर सबसे पहले बॉन्ग बजा दिया तो दोनों के बीच में कैप्टनसी का टास्क हुआ, जहां दोनों के सिर पर एक टब रखा गया और दोनों को उसे बैलेंस रखना था। साथ ही साथ घर वालों को इसमें सामान डालने का टास्क भी दिया। Shalin टास्क में बैग लेकर आता है, जहां अर्चना Shalin को रोकने की कोशिश करती है। Shalin अर्चना को धक्का मार देते हैं, जिस बात पर अर्चना गुस्सा हो जाती है। शिव द्वारा सामान को हाथ से निकालने पर टास्क की संचालक निमरत शिव को डिस्क्वालीफाई कर देती है और गौतम को विजेता घोषित कर देती है, जिससे गौतम घर के नए कैप्टन बन जाते हैं। टास्क के दौरान शिव द्वारा सुम्बुल को कहा गया कि Shalin के पीछे जाओ। इस बात पर Shalin शिव से झगड़ते हुए दिखे, जहां शिव ने Shalin को अर्चना वाली बात का हवाला देते हुए कहा कि तुमने तो एक लड़की को धक्का मारा है और सॉरी तक नहीं बोला। अर्चना के सपोर्ट में MC Stan और साजिद खान भी Shalin पर काफी भड़के हुए नजर आए और घर का माहौल फाइट वाला हो गया। बिग बॉस ने नए कैप्टन गौतम को आदेश दिया कि वे फैसला ले कि Shalin दोषी है या फिर नहीं। गौतम द्वारा सभी घर वालों के पक्ष जानने के बाद Shalin को दोषी करार बताया गया, जहां बिग बॉस ने Shalin को दंड स्वरूप घर का कैप्टन कभी नहीं बनने और दो हफ्तों के लिए घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट करने का दंड सुनाया। हालांकि साजिद और अर्चना इस दंड से नाखुश नजर आए। इसके बाद बिग बॉस ने साजिद को कन्फेशन रूम में बुलाकर समझाया और उनका गुस्सा शांत हुआ और वो जाकर Shalin से सॉरी बोलने लगे, लेकिन Shalin उनसे बात करने को तैयार नहीं था। तो ये था Big Boss 16 के एपिसोड नंबर 10 का क्विक रिव्यू। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए देखते रहिएगा CINEMA WINEMA।